तो हेलो दोस्तों, अभी देखिए मैं यहाँ पे आया हूँ India Gate में और यहाँ पे मुझे एक ब्रदर मिले हुए हैं जो कि हैं techabuzar चैनल से करके। 5 लाख लगभग इनके सब्सक्राइबर्स हैं। पहले इसमें नाव चला करते थे, लोग एंजॉय करते थे, वहाँ से टिकट मिलती थी खिड़की से, 25-30 रुपए की एक टिकट होती थी, दो लोग बैठ करके मौज करते थे। कुछ चीज़ें यहाँ पे बिल्कुल ही चेंजमेंट कर दिया गया है। जो लोग ये सोच करके आ रहे होंगे कि मैं <laughs> चलूँगा इधर और नाव में बैठ करके घूमेंगे, तो उनके लिए थोड़ी सी बुरी खबर है। इधर मैंकी नहा रहे हैं यार, ये भी कूदा बे। <laughs> अबे यार गजब, वो तेरी की, ये तेरी की। इन बंदरों में मुझे लग रहा है कोई चैंपियनशिप चल रहा है, जो सबसे ज़्यादा ऊंचाई से छलांग लगाएगा वही जीतेगा। इनके नज़ारे देखो। तो अभी यहाँ पे जो है दो बंदर बैठ करके पेप्सी पी रहे थे, मैंने कहा आप लोगों को दिखाते हैं यार थोड़ा सा। ये बचा हुआ है एक अकेला। India Gate जाने के लिए अंडरग्राउंड का प्रयोग करें, यस। तो ये है अंडरपास, जहाँ से आप अंदर जा सकते हो। इस तरह का अंडरपास बनाया हुआ है यहाँ पे, पूरा मैप बना रखा है यहाँ पे। राष्ट्रीय संग्रहालय नॉर्थ ब्लॉक, अभी मौजूदा संसद भवन। अभी मैं कहाँ से आया हूँ, यहाँ से, इस साइड से चलते हुए अभी मैं यहाँ पहुँच चुका हूँ। यहाँ से अभी हमको इतना दूर चलना है, ये गेट यहाँ पहुँचना है हमको। यहाँ पे मौजूद हूँ मैं अभी। नेशनल स्टेडियम है, राष्ट्रीय समर स्मारक है, India Gate, कॉमन केंद्रीय सचिवालय, राष्ट्रीय अभिलेखागार, संसद सदस्यों के लिए चैम्बर, नया संसद भवन। अभी ये बन रहा है, जो ये बन रहा है न्यू वाला, कुछ इस तरह से देखिए इसको, बहुत ही ज़बरदस्त बना रहे हैं इसको इस बार न्यू मॉडल में। ये सब पुराने थे, पुराने को भी दिखाया गया है और नया भी बनाया गया है। मैं पहुंच चुका हूं सेंटर में और यहां से बस कम से कम 500 मीटर की दूरी है यहां से। अब भी अगर मैं दिखाऊं आप लोगों को तो ये बहुत ही पास में दिखाई दे रहा है।
अभी इसको बना दिया गया है कर्तव्य पथ। उर्दू में भी लिखवाया है, पंजाबी है, अंग्रेजी है, हिंदी है। एक चीज़ यहाँ पे सबसे अच्छी हुई है कि यहाँ पे जो अंडरपास बनाया है ना, वो बहुत बेटर है। और इधर साइड में पानी, पीने का पानी, शौचालय, ये सब पहले नहीं था इस साइड में। स्मारक के पास बनाया था, लेकिन अभी यहाँ पे भी आसपास बनवा दिया गया है। कितने का खींच रहे हो भाई? कितने का?
20 रुपये।
20 का एक है। मुझे अंडरपास से चल करके बिल्कुल पास चलना होगा। अगर आपको उसके पास जाना है ना India Gate के साइड में, तो आपको यहाँ से अंडरपास होना पड़ेगा। यहाँ पे हमें कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं, जैसे कि पालतू जानवर अगर आप लेकर के आते हो अलाउ है, लेकिन उसको आप गले में पट्टे डाल के रखिए। और तालाब के अंदर जो है कूद के नहाना या हाथ मुंह धोना, ये सब वर्जित है। तो चलिए अंडरपास होकर के अंदर चलते हैं। तो यहाँ पे हर अंडरपास में आपको वही सब कुछ देखने को मिलेगा, कैसे कैसे हम उन्नति पे आए हैं, ओल्ड से न्यू में अपग्रेड होते हैं। जैसे सेकंड अंडरपास है। अरे वाह। तो दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं बिल्कुल India Gate के बिल्कुल ही नज़दीक। पहले यहाँ पे हमारी अलाव जला करते थे, जिसको उठा करके इसके बैक साइड में रख दिया गया है, और वहाँ पे होता है परेड। मैं वहाँ की वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ, जा करके आप देख सकते हो, लिंक दे दूँगा। इनको देखिए भाई साहब, इनके साथ अगर एक फ़ोटो लोगे तो 10 रुपये लेंगे ये। इसको अंग्रेज़ों ने बनवाया था। एनसीसी के कैंडिडेट्स बहुत सारे आए हुए हैं यहाँ पे आज। तो हेलो दोस्तों, अभी देखिए मैं यहाँ पे आया हूँ India Gate में, और यहाँ पे मुझे एक ब्रदर मिले हुए हैं जो कि हैं TechAbuzar चैनल से करके।
5 लाख।
5 लाख लगभग इनके सब्सक्राइबर्स हैं। तो आप कुछ बोलिए।
हाँ, भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो, भाई भी मुझे मिले तो ये भी काफ़ी बढ़िया कंटेंट बना रहे हैं, भाई का मेहनत है, तो इनके चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो वीडियो को, और ऐसे ही वीडियोस देखते रहिए इनकी।
जी।
कई बार India Gate आया था, अभी तक मैंने घूमा नहीं है तो सोचा घूम लूँ। <laughs>
तो अभी ये भाई मलेशिया जाने वाले हैं, इनका वीज़ा आया हुआ है। मैं भी गया था एक्चुअली, मैं वीज़ा लेने के लिए मुझे पाकिस्तान जाना था, कुछ वर्क था जिसकी वजह से।
मैं गया था पर अभी एम्बेसी बंद हो चुकी थी, 4:30 बजे बंद हो जाती है शाम में, तो अगर आप लोग आ रहे हैं तो उससे पहले आइए।
अभी हाँ एम्बेसी अगर जा रहे हो आप, तो मैं आप लोगों को एक टिप दूंगा। सुबह अगर सुबह 5 बजे आप जाओगे, 5 बजे से 11 बजे तक का ही आपका काम हो पाएगा। 5 बजे से सुबह 11 बजे तक, उसके बाद वर्क नहीं होते हैं। ओके ब्रो, सही बताया ना?
ओके बिल्कुल, हाँ
क्योंकि वहाँ पे जो मुझे इसके बारे में नॉलेज है, मैं एक्चुअली इसी के बारे में वीडियो बनाता हूँ।
विदेश कैसे घूमना है,
हाँ, विदेश कैसे जाना है आपको, और वर्क कैसे करना है, वर्क परमिट कैसे मिलता है, वर्क वीज़ा क्या होता है। तो इन भाई से मिल करके बहुत अच्छा लगा मुझे। Thank you bro.
पूरे 2 साल के बाद मैं यहाँ पे आया हूँ, क्योंकि ओपन हुआ, मैं एक्चुअली इस रूट से गुजर रहा था, कल एम्बेसी गया था, तो उसी की वजह से मुझे बस ने दिखाया कि ये पब्लिक घूम रही है। मैंने कहा चलो आज आप लोगों के लिए कुछ वीडियो शूट करते हैं, फिर निकलेंगे यहाँ से। ओके, एंजॉय करो, पूरा माहौल दिखाएंगे, A to Z बताएंगे आप लोगों को। Thank you. तो दोस्तों अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ थोड़ा देर के लिए, रेस्ट कर रहे हैं यार, थक गए पूरा। इंड से संसद भवन से चल करके लगभग यहाँ पे आए हम, India Gate के बिल्कुल पास में बैठे हैं। अभी निकलेंगे यहाँ से, थोड़ा सा सूरज जो है अस्त हो जाए उसके बाद निकलेंगे। आज मैंने सोचा भी नहीं था कि यार मुझे कोई यूट्यूबर मिलेगा। जिस दिन मैं नहीं सोचता हूँ ना, उसी दिन कोई न कोई टकरा जाता है। <laughs> अचानक मिलते हैं लोग। 5 लाख वाला बंदा मिला, अच्छा लड़का था यार। अभी वो मलेशिया जा रहा है भाई, 5 लाख व्यूवर्स हैं उसके पास, तो जाएगा ही। अभी हमारे पास क्या है यार, आप लोगों की देन है जो कुछ भी है। तो अभी एंजॉय करो। यहाँ पे आप जो बसें देख रहे हैं इस साइड में, ये टूरिस्ट की बसें हैं, कुछ पिकनिक की बसें हैं जो स्कूल से आए हैं। अभी यहाँ पे जो है सूरज डूबने वाला है, देख सकते हो आप, सूरज यहाँ आ गया है बिल्कुल ही India Gate के सेंटर में, नीचे से। शाम का समय यहाँ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, सुनहरा हो जाता है यहाँ पे। यहाँ पर एक मूर्ति लगाई गई है जी, सुभाष चंद्र बोस की है। तो अभी ये है सेल्फी प्लेस, यहाँ पे आप फ़ोटो ले सकते हो खड़े होकर के बाकायदे। तो मुझे यहाँ पे कुछ चिल्ड्रंस मिले हुए हैं India Gate पे, कोशिश कर रहे थे आ जाओ।
गांधीनगर से।
हमारे पीछे देख सकते हो आप, एक झरना है तिरंगे में रंगा हुआ पूरा, और उसके पीछे है ठीक India Gate. तो बेहद ही खूबसूरत नज़ारा था यहाँ पे, मैंने कहा आप लोगों को दिखाते हैं यार। तो यहाँ पे मैंने कुछ फ़ोटोज़ क्लिक किए हैं कि जो है वाटरफॉल हो रहा है तिरंगे के साथ लिपटा हुआ। और मैं अभी चल रहा हूँ संसद भवन के साइड में, यहाँ से हम लीव आउट होते हैं। बहुत टाइम दे दिया हमने यहाँ पे। विदेशी भी बहुत सारे आए हुए हैं, देखिए सब मीट कर रहे हैं, फ़ोटोज़ वगैरह ले रहे हैं उनके साथ में। ये फाउंटेन मेरे को बहुत मोटा लगता है। <laughs> India Gate के बगल में ही राइट साइड में मून निकला हुआ देखिए, क्योंकि बज चुके हैं 6:30 और मैं अभी निकला नहीं हूँ। लगभग 7 बजे मैं यहाँ से निकलने वाला हूँ, 9 बजे तक मैं घर पहुँच जाऊँगा, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा फुल एंजॉय कर रहा हूँ। लगभग शाम के 6:30 बज चुके हैं और हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा क्योंकि टाइम ओवर हो रहा है। अच्छा लग रहा है, जाने का मन तो नहीं कर रहा है, लेकिन पब्लिक यहाँ से धीरे धीरे प्लान कर रही है, तो हमें भी प्लान करना पड़ेगा। वैसे जिनको नहीं पता है वो लोग भी देख लेंगे। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनको नहीं पता है कि ओपन हो चुका है India Gate. और शहीदों को नमन भी करना है यहाँ पे आने के बाद, क्योंकि खासकर शहीदों के लिए ही इसको बनाया गया है, श्रद्धांजलि देने के लिए। इसके ठीक पीछे है समर स्मारक। मैं उसमें आज एंट्री नहीं किया क्योंकि हमको जाना था इधर इसी साइड से सेंट्रल सेक्रेटेरिएट, मेट्रो पकड़ेंगे, मेट्रो से वापस से जाएंगे घर, इसलिए मैं उस उधर समर स्मारक नहीं गया। समर स्मारक की मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, जा कर के लिंक दे दूंगा, आप लोग जा कर के देख लेना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट Vlog में बहुत ही जल्द। Bye bye.